Hello friends, आज मैं आपको 2015 की Will You Be There? ये एक time travel love story explain करने वाला हूँ इस movie की storyline बताना ये एक spoiler हो सकता है तो इसलिए direct start करते है movie start होती है और हमारा main character Sue हमें दिखता है ये एक जंगलों में होता है यहाँ के जो सब अधिवासी लोग है इन्हे help करने के लिए वह वहाँ आया होता है ये एक doctor होता है इस जंगलों में storm आने वाला होता है तो ये और इसके कली आज helicopter से फिल से अपने city में जाने वाले होता है यहाँ पे एक बुड़ा आदमी होता है और इसके गोद में एक छोटी सी लटकी होती है ये लटकी बहुत ही छोटी सी है और इससे medical help की ज़रूरत है इसलिए बुड़ा आदमी इसे रुकने के लिए बोल रहा होता है सू helicopter में बैठता है पर फिर अपना mind change कर लेता है और इस छोटी सी लटकी को help करने के लिए वहाँ रुक जाता है ये जो छोटी लटकी होती है इसके lips abnormal होती है ये बुड़ा आदमी फिर कहता है कि ये लटकी मुझे जंगलों में मिली थी अगर मैं इसके care नहीं रखता तो ये मर जाती वो सू को thank you कह रहा होता है कि उसने इस लटकी की help की है ये old man सू को पोचता है कि क्या ऐसी कुछ चीज है जो तुम life में करना चाते हो सू कहता है कि मुझे किसी को देखना है इसके लिए मैं wait नहीं कर सकता ये old आदमी फिर उसे एक bottle देता है इस bottle में बहुत सारी गुलिया होती है इसके बाद next day में हमें young सू दिखाया गया है ये एक dolphin की शो में आयो होता है इस dolphins की जो instructor होती है ये इसकी girlfriend होती है इसका नाम Yona है ये शो देखते ही देखते सो जाता है जब ये शो खतम हो जाता है तो Yona इस पर चीड़ी होई होती है क्योंकि ये सो गया था ये इससे sorry कहता है पर ये दोनों train में ज़रा दूर ही बेटते है जब ये पार्क में उतरते है तो एक दूसरे के पास हो आ जाते है सू का हाथ ज़रा hurt हो गया था तो इसे मलम पट्टी वो करती है ये कल ही हुआ था तो वो उसे कहती है कि तुम्हें ज़रा careful रहना चाहिए तुम सरजन होने वाले हो तुमारे हाथ बहुत ही important होते है सू कहता है कि कितनी time तक हम एक दूसरे से अलग थे ये एक ही minute के लिए अलग थे पर इनको ये बहुत ही ज़ाद अलगता है सू कहता है कि मैंने तुम्हें बहुत मिस किया ये केकर फिर एक दूसरे को ही हग करते है सू और योना ये अलग अलग cities में रहते है सू उसे मिलने के लिए आया था अब ये जाने वाला है जब योना उसे station पर छोड़ने के लिए आती है तो योना उसे कहती है कि मैं तुम्हारे बच्चे की माँ बनना चाहती हो सू ज़रा अनकमफटेबल हो जाता है वो कहता है कि जब मैं बहुत जाओंगा तब मैं तुम्हें कॉल करूंगा योना हमने जॉब पर होती है चोटे बच्चों ने डॉल्फिन्स के लिए एक गिफ छोड़ा होता है चोटे बच्चे कार्टून देखते हैं तो होने लगता है डॉक्स और डॉल्फिन ये न दौना फ्रेंड से तो यहाँ छोटा सा एक डॉक वो छोड़ कर जाते है योना जब इस डॉक को देखते है तो इसे बहुत ही क्यूट लगता है नेकसिन में देखता है कि योंग सू स्टेशन पर उतर गया है और योना को कॉल कर रहा है उसके साइड में ही एक आदमी होता है और एक खासरा होता है यह जो है यह ओल्ड सू है यंग सू फिर इसके हेल्प करने के लिए जाता है उससे बुछता है क्या तुम ठीक हो जब ओल्ड सू यंग सू को देखता है तो अचमेज हो जाता है उसे बिली हो नहीं हो पाता कि यहसा कैसे हो सकता है Old Suh उसका नाम पुछता है जब नाम बता दिता है तो Old Suh कहता है कि मेरा भी यही नाम है Young Suh अब ज़रा uncomfortable हो जाता है Old Suh को बहुत ही खासी आने लग जाती है Young Suh अपना रुमाल होसे देता है Old Suh वहाँ से भागते भागते चला जाता है और ट्वालेट में आ जाता है यह जो रुमाल था, यह योना ने उसे दिया था यह अंग सो को यह रुमाल वापस चाहिए तो ट्वालेट तक जाता है पर वहाँ पर कोई भी नहीं होता अब डारेक्ली ओल्ड सू फ्लाइट में है यह हमें दिखता है यह टाइम ट्राइवल करकर उसके पास में चला गया था इसके एड़ से 30 एर्स पहले हो चला गया था यह समझ नहीं पाता कि यह हुआ क्या था नेकस दिन जब यह अपने हॉस्पिटल पहुचता है तो वंडर करता है क्यों से इतनी खासी क्यों आ रही थी सिटी स्कैन मंगवाता है उसके एक कलिक होती है जो उसकी बेस्ट्रेंड होती है वो कहता है कि एक बार इसे देख लो कितना टाइम इसके पास बचा है वो मुझे बताओ यह कहती है कि सिफ 6 मैने इसके पास है यह ओल्ड सू का सिटी स्कैन है इसी किसी की भी गोली तुमें नहीं लेनी चाहिए यानि कि ओल्ड मैन ने इसी गोली दी थी ये लेकर ये 30 years back में चला गया था ओल्ड सू अंडर करता है कि अगर मैं फिर से वापस गया तो क्या मैं योना से फिर से मिल सकता हो टेहो उसे कहता है कि इसी कुछ भी बाते मत करो अगर तुम उसे फिर से मिले भी तो भी तुमें बहुत तकलिफ होगी अब नेक्सिन में हम 30 years back आ जाते है और यहां सू और टेहो दीखते है यह दोनों आप यंग है सू टेहो को कहता है कि योना से मैं कल मिला था तो उसे मुझसे बेबी चाहिए यह बहुत ही स्टेस में होता है टेहो उसे कहता है कि तुमारा रिलेशनशिप बहुत ही अच्छी है साथ साल गुजर चुके है अब राइट समय कि तुम शादी कर लो और तुम फिर बच्चे के गरा कर सकते हो सू उसे खेता है कि मैंने बहुत पहले डिसाइड गया था कि मैं बच्चे नहीं होने दूँगा यह फिर आगे चलने लग जाते है और यह कल उसके साथ जुभाता और यह को ओल्ड सू से मिला था यह सब उसे वदता है ते उसे कहता है कि तुम्हारा कोई ओल्ड पेशन होगा ज़्यादा कुछ वरी मत करो अब हम फिर से ओल्ड सू दिखाया गया है यह घर आता है वह इसके बेटी का इसे गॉल आता है इसकी बेटी इसे call पर खेती है कि अच्छे से खाना अगे रखाओ ओल्ड सू जो होता है वो अपना खायाल ने रखता कुछ भी खाना खाता है अनली लाइपस्टाइल जीता है ओल्ड सू को फोर्मर किसी आदमी की आवाज आती है तो उसके लिए जारा concern होता है इसकी बेटी कहती है या अगर तुम ऐसे करोगी तुम्हें फोन रख दूगी फिर ये दोनों बाते करने लग जाते है ये फोन जब चल रहा होता है तो वे ओल्ड सू को और भी खासी आने लग जाती है ये फिर फोन रख देता है अपनी डॉटर को कुछ भी उसे बताना नहीं होता रात में फिर से उस ओल्ड मैन ने उसे जो गोलिया दी थी ये वो देखता है ये अपने आप से कहता है कि वो इसे फिर मरने वाला हूँ इससे कुछ जादा फरक नहीं पड़ेगा ये गोलिया लेकर रोस हो जाता है योना को उसे फिर से मिलना है इसलिए ये गोलिया वो ले रहा होता है अब 30 साल पहले हमें यंग सू और योना दिखते है योना को जो पपी मिला था ये सू को वो देना चाहती है सू कहता है कि मुझे पता नहीं कि इसका खैल में कैसे रखू यह बहुत ही दूर से आई होती है और फिर से इसे जाना होता है सिर्फ पाच मिलिट के लिए आती है सू बिलिव नहीं कर पाता कि इसे सिर्फ यह बपी देने के लिए वो आई थी जाते जाते योना कहकर जाती है एनिमल्स और चोटे बाच्चे यह बहुत जादा सेम होते है तुम अगर इसका खैल रख सकते हो तुम हमारे बेबी का भी खैल रखोगे इसका तुम अच्छे से खैल रखना यंग्सू फिर इस पपी को घर पर लेकर आता है इसे पोटेटो नाम देता है उल्ड शू गोली लेकर फिर से ओल्टाइम बेरेंट में आ जाता है यंग्सू जब इससे देखता है तो अटाए जाता है उल्ड सू सब चीज़ों को टच करता है उसका जो सब पुरा नगर था यह को फेस से देख रहा होता है यंग सुसे कहता है कि अभी कि अभी तुम यहान से निकल जाओ फिर ओल्ड सु से बतता है मैं और तुम सेमी हो मैं तीस साल बात कहूँ यंग सु इसले बिलीव नहें करता उसे अपना ID कार्ट पुछता है यह ID कार्ट जब यंग सु देखता है तभी इस पर date 2008 की होती है यह उसे कहता है कि मेरे साथ मजाक मत करो यहाँ से तुम निकल जाओ यह जब यह बोलता है तभी यंगसु का पपी ओल्डसु को दिखता है यह उसे पोटाटो बुलाता है यह उसे बुछता है कि तुम्हें इसका नाम कैसे पता यह उसे जो भी सब हुआ है यह उसे कहता है यह उसे कहता है कि अभी के अभी तुम यहाँ से निकल जाओ वरना पुलिस को मैं कॉल करूँगा यह उसे कहता है कि जो भी तुम मुझे बात करे हो यह मुझे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा वोल्सू उसे कहता है कि हमारा एक सिक्रेट है जिसे हमने किसी को भी नहीं बताया है वो फिर उसके सर पर जो निशान है वो दिखाता है वो कहता है कि फादर हमें मारते थे फादर के मार से हमें ये चोट लग गई थी हमने इसे हमेशा से छुपाया है क्योंकि अगर मदर को पता चलता तो उसे बहुत ही बुरा लगता मदर को हम एक तरह से प्रोटेक्ट करें है यह समझ कर हमने स्काप छुपा दिया था यंग्सू चीर्ज आता है और पूछता है तो इम उससे क्या चाहिए वोल्सू कहता है कि मुझे सिर्फ उसे देखना है योना को नाम वा लिता है तभी इससे खासी आने लग जाती है वोल्सू आ से भाग जाता है और फिर से प्रेजेंट में अपने बात्रूमें आ जाता है यंग्सू भीर भागता है और भागते भागते अपने फ्रेंड टेहो के पास आचाता है उसे जो सब हुआ है यह उससे कहता है कहता है कि योना के बारे में भी इसी पता है योना डेंचर में हो सकती है टेहो अपने गर्फरेंड के साथ होता है पर इसके साथ इसे पुली स्टेशन में आना पड़ता है पुलिस स्टेशन में आने के बाद एक लाइटर वो टेहो को देता है यह जो लाइटर है वो अल्ट सू छोड़ कर गया था यह उसे कहता है कि इसके फिंगर प्रिंट से तुम मैच करा इसके कन्फर्म करना होता है कि यह दोना सेम ही है टेहो कहता है कि जैसे मूवीज में दिखाते है इतना इजी नहीं होता फिर वो उसका अच्छा फ्रेंड है इसके लिए उसे हेल्प करने वाला होता है और सो जब रात में घर पहुचता है तो वो फिगर आउट करता है कितने समय तक वो उस पास्ट में रह सकता है वो 20 मिनिट्स तक वाहर रह सकता है उसे अब पता चल जाता है इसके पास जो गुलिया होती है यह भी कम ही होती है यानि कि 10 बार ही यह पास में जा सकता है और सो वंडर करता है कि गुलिया किस तरह की है वो लैब में इसका थोटा सा सैंपल भेजता है पर यह और गनी कि होती है इसमें कुछ भी मेडिसीन या हलोसिनेट वो कर रहा है इसा कुछ भी नहीं है यंग सू फिर योना को कॉल करता है उसे सावदान रहने के लिए कहता है जो फिंगर्प्रिंट से रिजल्ट है वो वापस आ चुके है टेव से कहता है कि इस बस सिब तुमारे ही फिंगर्प्रिंट से किसे और के नहीं है अब यह कंफंग हो जाता है यह ओल्ड सू वह साच्वाच में आया था यंग सू फिर से ओल्ड सू से मिलना चाता है उसे मिल सके इसका कोई भी वे उसे मालूम नहीं है तो अपने आम पर वो एक टाटू बनवाता है इसमें फिर से वापस आ जाओ यह लिखा हो आता है ओल्ड सू जब अपने ओफिस में आता है तब उसे वो गोलिया मिलने पाती वो कच्रे में चली कही है ऐसा उसे लगता है कच्रे के गाड़ी के पास वो भागता है सब कच्रा वो निकालता है फिर भी उसे कही भी नहीं मिलती जब फेस अपने ओफेस में आता है तो वो जरा नीचे ही गिर गई होती है यह फिर जेन की सास लेता है और काउच पर बेटता है अपने हाथ पर उसका आटेंशन जाता है इसमें जो यंग सुने टाटू बनवाया था इस पर आ चुका है आज ओडशू के बेटी उससे मिलने के लिए आय हुए होती है इससे लेने के लिए हो जाता है और इसके डॉक्टर से कहते है कि मुझे पता है कि यह possible नहीं है ओडशू डॉक्टर होता है तो कभी भी इससे emergency आजाती है और ही कभी vacation नहीं ले पाता ओल्ड सू इसे इंसिस्ट करता है तो यह कहती है जू छोड़ कर हम कहीं भी जा सकते है यह कहता है तो हम एक्वारियम जाएगे यह दोनों हसने लग जाते है यह बहुत ही प्यूटिफुल रिलेशन इन दोनों की हमें दिखाई गई है वैसे हमें यंग सू दिखाई जाता है और उसे बुरा लग रहा है यह दोनों से वो ठीक से बात किये है कि चला गया था इसके लिए बहुत सारे बलुन सु अगेरा उसके लेकर आता है यह उना की पास आकर कहता है कि फ्रॉग्स जेबरा या अपने मेट को प्लीज करने के लिए सिंग करते है यह बलुन उसे देत लीती है ये भी डॉक्टर होने वाली है जब ये डिनर के लिए बैठते है तो ओल्ड सू से कहता है कि तुम्हें अपने हायर एजूगेशन के लिए अमेरिका जाना चाहिए वहाँ बहुत ही अच्छे मेडिकल स्कूल से और तुम्हारी मदर भी वहा है इसकी डॉर्टरों से क जाकिट देता है औल्ड सू को उसकी डॉर्टर कैती है कि तुम्हारी लेट वाल्फिन हो चुके है तुम्हारा वक्त कैसा है प्रमी ज्यादा कुछ नहीं पिदला मुझे बहु कभी दॉक्टर बन जाता हो, ओल्सू कहता है कि तुम हमेशा से अच्छे दॉक्टर थे, यंग्सू को नहीं लगता कि वो कभी फादर बनेगा, यह फिर ओल्सू से पूछता है कि क्या तुम कभी फादर बने हो, ओल्सू कहता है कि मुझे एक डॉक्टर है, ओल्सू को योना का दे पर फिरो वहाँ से गायब हो जाता है इसके ट्रेंटी मिनिट्स से ये लिक हो चुकी है आप नेक्स टाइम जब याइंग सू और योना साथ होते है तब याइंग सू उसे दिल भर कर देखता है अगर हो मर गई तो क्या होगा ये सब वेंडर करता है यह उसके बिना रह नहीं सकेगा ओल्ड सू अपने घर पर गाना सुन रहा होता है इसके जो डिस्क होती है इस पर कुछ लिखा होता है मदर का अलबम उसे देखना है एक मैसेज यंग सू ने उज़े बेचा होता है जब यह अलबम देखता है तो उसमें एक लेटर होता है इसमें लिखा होता है कि तुमने मुझे ऐसी निज़ दी उसके बाद तुम गायव हो गए तो यह फिर से वापस आना पड़ेगा अगर तुम नहीं आए तुम्हारी लाइफ में बरबाद कर दूँगा अब next scene bus stop पर यंग्सु होता है उसे ओल्ड सू मिलने के लिए आता है उसे अभी भी believe नहीं हो रहा था कि योणा मरने वाली है यंग्सु से पोचता है कि कैसे मरी थी ओल्ड सू कहता है कि तुम्हारे वज़े के मरी थी तुमने से सही सर data ने दिया तुमने उसे ignore किया इसलिए यह सब हुआ है यंगसू से कहता है कि मैं careful रहूंगा हम दोनों मिलकर इसे बचा सकते है मुझे बता हो कि क्या करना है ओल्सू कहता है कि हम यह नहीं कर सकते हम pass change नहीं कर सकते और हम आज मुमेंट है वो तो हम नहीं बदल सकते ओल्सू फिर उसे बोचता है कि तुम योना के लिए क्या कर सकते हो यंगसू कहता है कि मेरे life पूरे में उसके लिए दे सकता हो ओल्सू फिर उसे बोलता है कि क्या तुम योना की life से चले जा सकते हो यह एक way है कि योना भी जिन्दा रहेगी और हमारी बेटी भी जिन्दा रहेगी अब यही एक वे है तो यंगसू भी इसके लिए मान जाता है वोल्सू से कहता है कि अब तुमें उससे ब्रेक अप करना है जब यंगसू और योना घर पर आते हैं तो योना उसे कहती है कि हमारे बेटी का नाम हम सुहा रख सकते है यह दोनों के नेम का मिलन होता है यंगसू इससे जी भर कर देख लेता है इसके बाद नेक सीन में हम देखता है यंगसू हस्पिटल में उसके फादर जो है अब यह आडमिट वहा है इसके फादर मरने वाले है इसके फादर से मिलने जब वो जाता है तब ही उसके फादर इसकी मदर को इगालिया देते है कहते है कि उसने मुझ पर चीट किया था इसलिए इसके फादर उसकी मदर को माते थे यंगसू कहता है कि पहले तुमने उस पर जीट किया था यंगसू फिर वहाँ से चला जाता है और फोन लगाता है योना उसे मिलने के लिए आने वाली होती है दो मेने गुजर चुके है पर वो मिले नहीं थे उसे तीन दिनों के लिए उचुटी मिली है तो उसे मिलने के लिए आ रही होती है ओल्ड सू से कहता है कि अगर तुम्ही योना को बचाना है तो एक कॉल करकर उसे यहाँ बुलाना पड़ेगा जो पहला बास था जब योना को बता दिया था कि उसे नहीं आना है इसलिए उसने तब उसे आने के लिए मना कर दिया था पर अब ओल्ड सू से कहता है कि उसे अब तुम्ही यहाँ बुलाना है अगर योना नहीं आती है तो उसका एक्सेडन हो जाता जिस डॉल्फिन को ट्रेंड कर दी थी यह बिमार पड़ चुगा था जब इस डॉल्फिन को बचाने के लिए वह आ गई तो इसका एक्सेडन हो गया यह मर गई अब जो यह यंग सू की पास आने वाली है तो यह बच जाएगी यंग सू यह कॉल कर देता है और असी यही बुला लेता है जो निउस्पेपर में हेडलाइन्स होती है यह भी बदल जाती है यानि कि योना की लाइफ इसने सेव कर ली है योना जब वहाँ थी है तो अपने फादर से इसे मिलवाता है उसके फादर गैसे थे यह सब वह से कहता है यह फिर योना से कहता है अब तुम मुझे एनवे करने लग गई हो जब से तुमने मुझे से कहा है तो यह बच्चे चाहिए तब से मेरा माइंड चेंज हो गया है मुझे कभी बच्चे नहीं चाहिए थे उससे वो बहुत हासली ब्रेक अप करके वहाँ से चला जाता है यंग्सू के फादर भी मर जाते है यंग्सू के फादर के फिनरल पे ओल्ड सु भी आता है यंग्सू इस पर बहुत ही जिट जाता है उससे कहता है कि मेरी पूरी लाइफ तुने वर्बात कर दी है मैं उसके बिना नहीं जी सकता वो अल्सू कहता है कि मैंने भी 30 years उसके बिना जी है वो अल्सू फिर वहाँ से चला जाता है यंग्सू का फ्रेंड टेहो भी वहाँ आता है उसे सहाय देने की कोशिश करता है पर वो उसे दूर कर देता है उसे कहता है कि मुझे किसी की भी ज़रुरत नहीं है इनकी फ्रेंशी भी हाँ तोट जाती है जब यंग्सू फिर से फ्यूचर में जाता है और आप फ्रेंड से मिलने जाता है तो टेहो उसे पहचान नहीं पाता टेहो उसे कहता है कि तुम कैसे समझ सकते हो कि तुम ऐसे मुझे मिलने आओगे और मैं तुम फ्रेंड बना लूँगा और अगर वो वहाँ चला गया तो इन दोनों के relationship फिर से अच्छी हो सकती है यंग सू को फिर से एक मुका मिल गया है तो वो भागते भागते वहाँ जाने के लिए ready हो जाता है अब यंग सू योना के पास जा रहा है तो ओल सू की life change हो रही है यंग सू को अपने friend का फिर से गॉला जाता है यह दोनों अभी भी friend है ओल सू को समझ में नहाता कि यह हो क्या रहा है बातो बातो में ओल सू अपने daughter का नाम लेता है टेहो को उसके बारे में कुछ भी पता नहीं होता यानि कि अगर यंग सू योना से मिल गया तो इसकी daughter भी अब होने नहीं वाली ओल सू अपने daughter की images देखता है तो वो fed होने लग जाती है यंग सू भाग भाग कर योना के पास जाता है ये रस्ते के दूसरे side पर होती है इससे मिलने के लिए वो आ रही होती है तब है इसका accident हो जाता है ओल सू की जो सब photograph थी याने उसकी बेटी वेगरा वो फिर से वापस आ जाते है ओल सू अवे figure out नहीं कर पाता ये इंटरनेट पर योना को साच करता है ये car accident में मर गई थी उससे पता चलता है ये फिर hospital में आता है इसके file वा देखता है इस fire में लिखा होता है कि उसके brain में blood clot थी अगर जल्दी पता चल जाती तो योना बस सकती थी अभी decide कर लेता है कि योना को से बचाना है ये time travel करकर फिर से यंग सू के पास आ जाता है उसे सब को जो बताता है कि वो clot हमें निकालनी पड़ेगी यंग सू अपने friend से मदद लेता है ओल सू इस पर operation करता है यंग ये दर्वाजा बन कर लेते हैं ये operation वो कर लेते हैं और ओल सू फिर से अपने future में चला जाता है ओल सू अब हमें hospital में दिखाए गया है जब ये पास से वापस आया था तो ये तीन दीन तक सौया हुआ हुआ था उसकी बेटी उसे देखने के लिए आई हुई होती है ओल पता निकालता है योना अभी भी जिंदा है और वो भी अब old बन चुकी है ये भी अब नए जो instructor बनने वाले है इनको गाइड करती है योना जिस बीच पर होती है इस बीच पर वो चला जाता है उसे देखने के लिए उससे पास आता है उससे देखता है और वो अपना move फेर रहता है योना को पता नहीं चलने देता कि उसे मिलने के लिए आया था योना के एक्सिडेंट के बाद वो लंगडा कर चलती है जब ओल्सू यंग्सू से फिर से मिलने के लिए आता है तो यंग्सू से बुछता है कि क्या योना ठीक है ओल्सू से कहता है कि कोई भी प्रॉलम यही important है अपनी life तुम अच्छी तरीके से जीओ यह खेकर वो उसे कहता है कि अब हम last time मिलेंगे हम फिर से नहीं मिलने वाले वो अब सो उसे कहेकर जाता है कि 10 साल बात तुम conference में जाओगे तुम्हें एक लड़की वहां मिलेगी उसे तुम बात कर लेना यही तुम्हारी बेटी की मदर है अब हमें एक conference भी दिखती है और इस लड़की से मिल चुका है यह भी हम दिखता है थोड़े दिन बाद इसे news मिलती है कि वो pregnant है और उसे बेटी हो जाती है यंग सु की बेटी की responsibility इसकी मदर नहीं ले थी तो यंग सु अपनी बेटी को अपने घर पर लेकर आता है बचपन से लेकर अब वो बड़ी हो चुकी है तो सारे moments हमें अभी यहाद दिखाया जाते है अब मैं ओल्ड सु दिखाया जाता है और अपने डॉर्टर के साथ vacation के लिए आया हुआ है यह दोनों लेक के पास बेटे हुए है उल्ड सु से कहता है कि मैं अच्छा डैट नहीं था मैं बहुत ही clumsy था उसके डॉर्टरों से कहती है कि मैं भी कुछ अच्छी डॉर्टर नहीं थी मैंने भी तुम्हें बहुत तंग किया है वो अपने फादर को कहती है यह बहुत ही लगी थी मुझे तुम्हारे जैसे फादर मिले थे यह अपने डैट से पुछती है कि अगर मैं तुम्हें miss करूँ तो मैं क्या करूंगी ओल्ड सू से कहता है कि अगर तुम किसी को miss कर रही हो तो उसकी अच्छी memories याद करना तो memories के सारी जी सकती हो ओल्ड सू रोने लग जाता है तो उसकी daughter को भी रोना आ जाता है अब सारा time गुज़ा जाता है और ओल्ड सू मर चुका है टेहो और उसकी जो friendship थी ये 30 साल तक नहीं थी अगर फिर से friendship कर लेते तो इनकी timeline पर फरक पढ़ सकता था इसलिए इन दोनों ने कभी फ्रेंचिप नहीं रखी टेहो को जब पता जलता है कि ओल्ड सू मर चुका है उसके funeral पर वो आता है तो ने जो special fruits होते है ये उसे देता है ये जो fruits है ये orange और tangerine ये दोनों अलग-अलग fruits का combination है सुने ही उसे encourage किया था ये तुम्हें ये जो fruits है इसे grow करना चाहिए टेहो कहता है कि मैं तुम्हें advice ले ली थी इसके बाद मैं अमिर बन गया था ओल्ड सु की डॉटर फिर वहा थी है ये कहती है कि क्या आप टेहो हो ये पुछता है कि तुम्हें कैसे बता तो कहती है कि मेरे फादर ने कहा था कि उनकी funeral में सबसे last में आप ही यहाँ से जाओगे एक box टेहो को देती है और कहती है कि मेरे फादर ने मुझे देने के लिए आपको बोला था टेहो बीच पर आकर ये सब पढ़ता है इसमें जो सब हुआ था टाइम ट्राइव लगे रहा ये सब लिखा होता है टेहो फिर योना से मिलने आता है उसे न्यूस बताता है कि ओल्ड सु मर्च चुका है योना ये सुनकर रोने लग जाती है वो कही थी है कि मुझे लगा था कि मैं उसे भूल चुकी होंगी जो सब ये स्टोरी हुई है जो सुने उसे सब कुछ बता दिया है ये योना को बता देता है नेकसिन में टेहो अपने फार्मबर होता है और वो अकाउंट करने लग जाता है उसके दिमाग में आता है कि सु के पास तो दस गुलिया थी बाकी की एक गोली खा गई वो फिर सु के घर में आता है पुरा घर चानता है सु की जो रेकाड होती है उसमें उसने चुपा कर रखी होती है टेहो अब डिसाइड कर लेता है कि उसे अब सु को बचाना है एक गोली लेता है पर इसके बाद उसे सोना होता है पर इस सोनी पाता वो फिर बाहर आता है और वहाँ स्टेर के सु दिया यह वहाँ से जान पूछ कर गिर जाता है यानि कि वो बेहुश हो जाए और फिर से past में आ सके ये फिर यंग्सु से मिलनी के लिए उस्पिडल में आता है यंग्सु सिगरेट पी रहा होता है ये उसे चीन लेता है और फेक देता है उसे कहता है कि इतने irresponsible कैसे हो सकते हो इतने चोटे से pleasure के लिए तुम अपनी राइफ क्यों बरबात कर रहे हो टेहो उसे pills वेगरा इन सब चीजों के बारे में बोल देता है उसे ये भी कहकर जाता है कि 10 साल तक हमारी friendship नहीं रहेगी पर मैं तुम्हारा वेट करूँगा ये यंग सू भी अब अपनी आदत छोड़ देता है टेहो जब फिर से future में आ जाता है तो घर के सामनी होता है वो सू को डूढने ही लग जाता है उसे कभी भी मिलने ही रहा होता इसे लगता है कि ये successful नहीं हुआ पर actual में old सू अभी भी जिन्दा है ये योना से मिलने के लिए जाता है योना पाक में होती है तो उसके लिए बहुत सारे बलून्स हो लेकर आता है उसके पास हो जाता है उससे कहता है कि कितने टाइम तक हम एक दूसरे से अलग थे इसके बाद ये दोनों एक दूसरे खुख करते है और यही यह movie खत्म हो जाती है इस movie ने हमारे पास जो है इसे appreciate करना है और हमारी life जो है इस movie में अच्छी तरह किसी जीनी है यह हमें एक अच्छा message दिया है अगर आपको यह video अच्छा लगाओगा तो प्लिस इस video को like कर दीजिगा मैं बहुत सारी ऐसी movies लेकर आधे रहे तो तो प्लिस इस channel को subscribe कर दीजिए और bell notification icon दबाना मत भूलिए हम फिर से मिलेंगे एक नहीं movie के साथ तब ते के लिए thank you और आप आपने आपका ख्याल रखिये